Hello friends, Nisha ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम ब्रेड की एक ऐसी मिठाई बनाने वाले हैं, इसको बनाना बहुत आसान है और ये बहुत आसानी से बन जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पर ब्रेड लेंगे हम और इस तरह से ग्लास की सहायता से इस तरह से इसको कट कर लेंगे। तो आपको जैसा शेप पसंद है आप उस शेप में कट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो हम आज मिठाई बना रहे हैं उसमें हम एक सीक्रेट भी डालने वाले हैं, जिससे इस मिठाई का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर recipe पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस तरह से मैंने सारे सर्कल तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम शक्कर का सिरप तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी शक्कर डाल दी थी इसमें। इसी के साथ हम एक कटोरी पानी डालेंगे। तो ध्यान रहे, जितना हमने शक्कर ली है उतना ही हमें इसमें पानी डालना है और बस इसको 10 मिनट तक पकाना है। तो हमें कोई तार की चाशनी नहीं तैयार करना है, खाली बस ये चिपचिपी सी हो जाए तो इतना ही हमें इसको पकाना है। तो ये देखिए हमारी बढ़िया सी चाशनी तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अब इसके बाद हमें चाहिए फ्रेश दूध की मलाई और इसमें हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर मैंने काजू, पिस्ता, बादाम डाले हैं। आपको जो पसंद है आप वो ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। अब जो हम सीक्रेट डालने वाले थे वो है हमारा पाइनएप्पल एसेंस। तो इसकी एक से दो बूंद हम इसमें डालेंगे। तो इसे डालने से इस मिठाई का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है फ्रेंड्स, और ये सभी को बहुत पसंद आती है, खासकर बच्चों को तो बेहद पसंद आती है। अब इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और अब हमने जो ब्रेड तैयार किए थे इस पर इसको बढ़िया से कोट करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको बहुत अच्छे से चारों तरफ बढ़िया से कोट करना है ताकि ये चारों तरफ बढ़िया से लग जाए। और दूसरी ब्रेड से इसको बढ़िया से प्रेस कर देंगे। तो इसी तरह से हम सारे ब्रेड तैयार कर लेंगे। बहुत जल्दी से बन जाती है recipe हमारी, बहुत बढ़िया और टेस्ट में भी बहुत बढ़िया लगती है। अगर कोई अचानक से गेस्ट आ जाता है तो आप फटाफट के से इसको बनाकर खिला सकते हैं। अब जो हमने चाशनी तैयार की थी इसमें इसको बढ़िया से डिप करेंगे। तो हमें दोनों तरफ से कोट करना है और इस तरह से हम घुमाते हुए इसको चारों तरफ से भी कर लेंगे और हल्के हाथों से थोड़ा सा इसको प्रेस भी कर देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर नारियल का बूरा लिया है और इसके ऊपर इसको बढ़िया से कोट करेंगे। तो कि इससे क्या होता है, ये देखने में ही बेहद अच्छी लगती है और खाने में तो tasty है ही। तो फ्रेंड्स, इस recipe को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएँ कैसी लगी आपको ये recipe. अगर पसंद आए तो एक बार और याद दिला दूँ, channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो लाइक subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।